नमस्कार दोस्तों, RAVI ONLINE CLASSES में आपका स्वागत है। हम लोग देखेंगे इस टॉपिक में भूकंप। भूकंप का थ्योरी प्लस ऑब्जेक्टिव देखेंगे दोस्तों। भूकंप क्या है? देखिए, भूकंप का शाब्दिक अर्थ होता है भूमि का कंपन। जब पृथ्वी में कंपन उत्पन्न होती है और इसका रिएक्टर स्केल पाँच से ज़्यादा होता है तो भूकंप अनुभव करते हैं, कंपन अनुभव करते हैं। भूकंप डेली आता है, लेकिन उसकी जो स्केल होता है एक दो होता है तो उसे मापा नहीं जाता है। तो भूकंप का शाब्दिक अर्थ होता है भूमि का कंपन, जिसका तात्पर्य भूमि के अंदर होने वाला कंपन या हलचल। पृथ्वी पर के सतह पर अचानक तेज होने के कारण पृथ्वी की आंतरिक ऊर्जा बाहर निकलती है। पृथ्वी की आंतरिक ऊर्जा बाहर निकलती है, जिससे भूकंपीय तरंगों का निर्माण होता है। भूकंपीय तरंगों का निर्माण होता है। भूकंपीय तरंगों के निर्माण के कारण पृथ्वी की अवस्था में परिवर्तन होने लगता है और इस परिवर्तन को भूकंप कहा जाता है। भूकंप के अध्ययन को सिस्मोलॉजी कहा जाता है। सिस्मोलॉजी, भूकंप के अध्ययन को क्या कहते हैं दोस्तों? तो सिस्मोलॉजी कहा जाता है। भूकंप के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सिस्मोलॉजी कहा जाता है। मतलब विज्ञान की जिस शाखा में भूकंप का अध्ययन किया जाता है उसमें सिस्मोलॉजी कहा जाता है। भूकंप को मापने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है उसमें सिस्मोग्राफ कहा जाता है, उसे सिस्मोग्राफ कहा जाता है। अब भूकंप आने का कारण क्या है? भूकंप आने का कारण क्या है? तो ज्वालामुखी का विस्फोट होना। ज्वालामुखी का विस्फोट होना। ज्वालामुखी का विस्फोट किसी क्षेत्र में भूकंप आने का एक प्रमुख कारण हो सकता है। ज्वालामुखी विस्फोट के कारण निकटवर्ती क्षेत्रों की भूमि पर हलचल हो जाता है। जब ज्वालामुखी विस्फोट हो, हो सकता है तो उसके निकटवर्ती क्षेत्रों में हलचल हो जाता है या कंपन उत्पन्न होता है, जिसे भूकंप भी कहा जाता है। मतलब ज्वालामुखी विस्फोट होने से निकटवर्ती निकटवर्ती क्षेत्रों में भूमि पर हलचल या कंपन उत्पन्न होता है, जिसे भूकंप कहा जाता है। पहला कारण यह है। प्लेट टेक्टोनिक कारक। पृथ्वी के पटल को प्लेटो बना का होता है। पृथ्वी की पटल मतलब परत हमारे प्लेटों का बना होता है। ऐसा माना जाता है कि प्लेटो सरकरित सरकती सरकती है, क्या होती है? सरकती है और कभी-कभी दूसरी प्लेटों से टकरा भी जाती है। तो इस टक प्लेटों को टकराने से भी भूकंप आते हैं। पृथ्वी की जो परतें में आंतरिक चट्टानों में एक दूसरे से टकराते हैं, तो एक दूसरे से टकराने से इन प्लेटों में कंपन उत्पन्न होता है, तो टकराने से भी भूकंप आते हैं।
भूकंप के तीसरा कारण, भूमि का सिकुड़ना। दोस्तों, पृथ्वी अपने जन्म के बाद से लगभग साढ़े चार सौ करोड़ बिलियन वर्ष पहले हमारे पृथ्वी की जब उत्पत्ति हुआ तो पृथ्वी जन्म के बाद से पृथ्वी सिकुड़ रही है, जिसकी वजह से इसकी विभिन्न परतों में भी कई परिवर्तन देखे जा सकते हैं। पृथ्वी की सतह सिकुड़ने पर यह अपनी अवस्था में परिवर्तित होने लगती है और इसमें भूमि के आंतरिक भाग में कंपन होने लगता है, जिससे ऊपरी सतह पर हिलने लगती है और भूमि कई खंडों में विभाजित होने लगती है और भूमि का कई खंडों में विभाजित होने की ही भूकंप कहलाता है। जलीय भार, नदियों पर बाँध बनाकर बड़े बड़े जलाशयों का निर्माण किया जाता है। नदियों पर बड़े बड़े बाँध बनाकर बड़े बड़े बाँध बनाकर जलाशय का निर्माण किया जाता है। जलाशय में जल की मात्रा आवश्यकता से अधिक हो, हो जाने के कारण जल चट्टानों में अपना प्रभाव डालने लगता है। जब जमाव पानी जमने लगता है, पानी जमने लगता है तो जल के आंतरिक सत, मतलब सतह पर अपना दबाव डालने लगता है, जिससे जल चट्टानों में अपना प्रभाव डालने लगता है, जिससे चट्टानों में दबाव बढ़ जाने के कारण उनकी स्थिति में परिवर्तन होने लगता है और इन परिवर्तनों से भूमि में हलचल होने लगती है, जिससे तीव्र भूकंप की संभावनाएँ रहती हैं। देखिए, भूकंप केंद्र और अधिक केंद्र क्या है? तो भूकंप केंद्र पृथ्वी के आंतरिक भाग में स्थित वह क्षेत्र होता है जहाँ से भूकंपीय तरंग मुक्त होती है, जहाँ से भूकंप उत्पन्न होती है, उसे भूकंप केंद्र कहते हैं। जहाँ पे हलचल उत्पन्न होता है तो उसके सतह को, ऊपरी सतह को भूकंपीय भूकंप केंद्र कहा जाता है। मतलब पृथ्वी का वह आंतरिक भाग जहाँ से भूकंपीय तरंग उत्पन्न होती है या मुक्त होती है, उसे भूकंप केंद्र कहते हैं। अधिकेंद्र पृथ्वी के सतह पर स्थित, पृथ्वी के सतह पर स्थित वह स्थान जहाँ भूकंपीय तरंग सर्वप्रथम पहुँचती है। यहाँ से भूकंप जी सर्वप्रथम जब ऊपर पहुँचती है तो उसे अधिक केंद्र कहा जाता है। तो भूकंप के कारण सर्वाधिक विनाश इसी क्षेत्र में होता है। सबसे अधिक विनाश कहा जाए तो अधिक केंद्र में ही होता है, याद रखिएगा। भूकंपीय तरंग की बात कहा जाए तो भूकंप तरंग तीन प्रकार का होता है, पी तरंग, एस तरंग और एल तरंग। भूकंपीय तरंग तीन प्रकार का होता है। भूकंपीय तरंग कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार। पी तरंग को हम लोग प्राथमिक तरंग कहते हैं, एस तरंग को द्वितीयक तरंग कहते हैं और तीसरा को एल तरंग कहते हैं। इन तरंगों की खोज एच डी लव ने की थी, इसलिए इसे लव वेव भी कहा जाता है। पी तरंग, इस तरंग की औसत गति कहा जाए तो आठ किलोमीटर प्रति घंटा होता है, आठ किलोमीटर प्रति घंटा होता है। इस तरंग की औसत गति लगभग चार किलोमीटर प्रति सेकंड है और इसकी, इस तरंग की औसत गति लगभग डेढ़ किलोमीटर प्रति सेकंड है। ठोस द्रव गैस क्षति सबसे कम अनुदैर्ध्य तरंग होती है। केवल ठोस माध्यम और औसत क्षति अनुप्रस्थ तरंगे हैं। धरातलीय तरंगे अत्यधिक विनाशकारी अनुप्रस्थ तरंगे हैं, मतलब एल तरंग ज्यादा विनाशकारी होता है। अब इसका ऑब्जेक्टिव देखिएगा जो इससे पूछे जाते हैं। भूगर्भ में किस स्थान पर भूकंपीय तरंगों की उत्पत्ति होती है, उस स्थान को क्या कहते हैं? तो जिस स्थान पर भूकंपीय तरंग की उत्पत्ति होती है उसे भूकंप केंद्र कहा जाता है। कौन सा केंद्र कहा जाता है? तो भूकंप केंद्र कहा जाता है। भूकंप में धरातलीय तरंगें होती है एल तरंग। धरातलीय तरंग किसे कहा जाता है? तो एल तरंग को कहा जाता है। पृथ्वी की सतह पर भूकंप के केंद्र से ठीक ऊपर के बिंदु को क्या कहते हैं? तो अधिक केंद्र कहते हैं। पृथ्वी की सतह पर भूकंप भूकंप के केंद्र से ठीक ऊपर के केंद्र को क्या कहते हैं? तो अधिक केंद्र कहते हैं। भूकंप केंद्र वह स्थान होता है जहां भूकंप की उत्पत्ति होती है। भूकंप केंद्र वह स्थान होता है जहां भूकंप की उत्पत्ति होती है। जहां पे भूकंप की उत्पत्ति होता है उसे क्या कहते हैं? भूकंप केंद्र कहा जाता है। कौन सी भूकंपीय तरंग सबसे ज्यादा विनाशकारी होती है? तो एल तरंगे। कौन सी तरंगे सबसे ज्यादा विनाशकारी होते हैं? तो एल तरंगे। सिस्मोग्राफी किसका विज्ञान है? तो भूकंप का। सिस्मोग्राफी किसका विज्ञान है? तो भूकंप का। पृथ्वी की आंतरिक संरचना की विश्वसनीय जानकारी प्राप्त करने का सबसे प्रमुख स्रोत क्या है? तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना के विश्वसनीय जानकारी प्राप्त करने का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कहा जाए तो भूकंप विज्ञान है। भूकंप आने से पहले वायुमंडल में कौन सी गैस की मात्रा बढ़ जाती है? तो रेडॉन का। किसका बढ़ जाता है? तो रेडॉन गैस की मात्रा बढ़ जाती है। तो ये रहा आपका सर भूकंप से इंपोर्टेड टाइप्स और क्वेश्चन।